Hello viewers, welcome to my YouTube channel healthy foodie. दोस्तों, आज मैं आपसे बात करूंगी उन खाने पीने की चीज़ों के बारे में जिनसे हमारे शरीर का खून साफ होता है। शरीर में दर्द, पूरे दिन थका थका सा महसूस करना, शरीर में सुस्ती, कमजोरी, आलसपन लगना, कुछ भी थोड़ा खा लेने से ही पेट में गड़बड़ी रहना, बाल ज़्यादा टूटना, तनाव, चिंता, चिड़चिड़ा सा मूड बने रहना, नींद कम आना, चेहरे पर फुंसी और दाने की शिकायत बने रहना, ये सभी लक्षण बताते हैं कि हमारा खून साफ या शुद्ध नहीं है। इसीलिए आज हम इस वीडियो में बात करते हैं कि कैसे अपने खून को साफ करें। पहला है नीम के पत्ते। दोस्तों, नीम के पत्ते ब्लड प्योरीफायर के नाम से जाने जाते हैं। ये शरीर में खून को साफ कर शरीर की रोग प्रतिरोधक इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं और बीमारियों के संक्रमण से दूर रखते हैं। नीम का पानी पीना एक तरह से खून की शुद्धि करना होता है। ये एलडीएल यानी कि बैड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को शरीर में बढ़ने से भी रोकते हैं। आप चाहें तो नीम का रस भी पी सकते हैं। ये ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल रखते हैं। दूसरा है तुलसी के पत्ते। दोस्तों, तुलसी के पत्ते भी शरीर को नेचुरली डिटॉक्स करते हैं। इनमें मौजूद एंटीबायोटिक गुण खून को साफ करने में औषधिक के रूप में जाने जाते हैं। ये खून में गंदे टॉक्सिन्स को शरीर से बाहर निकालने में मदद करते हैं और साथ ही त्वचा में निखार लाते हैं। आप तुलसी की चाय या तुलसी का पानी या फिर छः से सात तुलसी के पत्तों को पानी के साथ भी निगल सकते हैं, लेकिन तुलसी के पत्तों को चबाने से बचें। तीसरा है धनिया के पत्ते यानी कि कोरिएंडर लीव्स। दोस्तों, सब्जी में डलने वाला हरा धनिया भी बहुत ही गुणकारी होता है। ये भी खून को साफ करने में काफी उपयोगी माना जाता है। एक बर्तन में एक गिलास पानी लें और उसमें थोड़ी सी पुदीने की पत्तियां और थोड़ी सी धनिए की पत्तियां डालकर 10 मिनट तक उबलने के लिए छोड़ दें और चाय की तरह गुनगुना पी ले, या आप चाहें तो धनिए के पत्ते का रस भी पी सकते हैं। ये पेट से संबंधित बीमारियों के लिए भी बहुत ही फायदेमंद है। अगला है हल्दी यानी कि टर्मरिक। दोस्तों, कच्ची हल्दी, अचार, सब्जी या सलाद किसी भी रूप में हल्दी को लेना खून को साफ करने में मदद करती है। हल्दी एक एंटीऑक्सीडेंट, एंटीसेप्टिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी पदार्थ है जो शरीर से हानिकारक टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में फायदा करती है और हमारी इम्यूनिटी को मजबूत बनाती है। आप चाहें तो रात में हल्दी वाला दूध पीकर भी हल्दी के फायदों का लाभ उठा सकते हैं।
पांचवा है गुड़, यानी कि जैगरी। दोस्तों, गुड़ भी बहुत ही लाभकारी होता है। ये सिर्फ मुंह का टेस्ट बदलने के लिए ही नहीं खाया जाता है, बल्कि ये खून को साफ करने में भी अच्छा फायदा करता है। ये शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं को बढ़ाता है, यानी कि रेड ब्लड सेल्स, गंदे खून को प्योरीफाई करता है और पाचन तंत्र को शुद्ध करने, कब्ज को रोकने और शरीर से कचरे को बाहर निकालने में भी गुड़ अहम भूमिका निभाता है। छठा है नींबू का रस, यानी कि लेमन वाटर। दोस्तों, नींबू के जूस में भी विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं, जो शरीर के टॉक्सिन्स को फ्लश आउट करने में मदद करते हैं। साथ ही ब्लड को प्योरीफाई भी करता है, जिससे कि इन्फेक्शन होने का खतरा भी कम होता है। इसके अलावा नींबू का जूस हल्का एसिडिक होता है, जो हमारे शरीर में एल्कलाइन का उत्पादन करते हैं। ये पेट की गंदगी को साफ कर पेट के पीएच लेवल को एसिडिक होने से बचाते हैं। सातवां है ओमेगा थ्री से भरपूर फूड्स। दोस्तों, ओमेगा थ्री से भरपूर फूड्स भी शरीर को डिटॉक्स करने का काम करते हैं, जैसे कि सैल्मन फिश, अखरोट, बादाम, अलसी के बीज यानी कि फ्लैक्स सीड्स। ये सब खून को साफ करने के अलावा दिल और ब्रेन को हेल्दी रखने में भी मदद करते हैं। हाई ब्लड प्रेशर, मोटापा, फैटी लिवर, हड्डी और जोड़ों में दर्द, इन सबसे भी खून को प्योरीफाई करने के साथ साथ ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स राहत दिलाते हैं। आठवां है आंवला यानी कि इंडियन गूसबेरी। दोस्तों, आंवले को खाने से भी ब्लड को साफ करने में फायदा मिलता है और कई तरह की शरीर में प्रॉब्लम्स का खतरा भी कम होता है। ब्लड में टॉक्सिन्स बढ़ने से शरीर बहुत ही सुस्त और थका थका सा महसूस करता है, बाल ज़्यादा टूटते हैं और लिवर और किडनी भी सही तरीके से काम नहीं कर पाते। तो ऐसे में आंवला खून से गंदगी को बाहर निकाल खून को साफ करता है और हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। नौवा है चुकंदर यानी कि बीटरूट। दोस्तों, चुकंदर का रस भी पौष्टिक गुणों से भरपूर होता है। इसमें विटामिन्स, फाइबर और आयरन पाया जाता है, जो हीमोग्लोबिन के निर्माण के लिए एक ज़रूरी पौष्टिक तत्व है। हीमोग्लोबिन रेड ब्लड सेल्स में पाया जाने वाला एक प्रोटीन है, जो शरीर के अलग-अलग हिस्सों तक ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करता है और साथ ही चुकंदर खून को प्योरीफाई कर खून की ताकत को भी बढ़ाते हैं और हार्ट की सेहत को भी स्वस्थ रखते हैं। आखिरी में है प्याज यानी कि अनियंस। दोस्तों, प्याज को कच्चा या पकाकर खाने से भी शरीर में खून की सफाई होती है। प्याज खून का थक्का यानी कि Blood clotting की परेशानी को रोकने में भी मदद करता है और साथ ही खाने में प्याज को लेने से पाचन क्रिया भी बेहतर बनती है और पेट में गैस या कब्ज से भी प्याज राहत दिलाता है।
तो दोस्तों, ये थी ऐसी खास खाने पीने की चीज़ें जो खून को साफ कर हमारी सेहत को स्वस्थ रखने में मदद करती हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए इस यूट्यूब चैनल को जिसका नाम है Healthy foodie, ताकि आपको न्यू अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, thank you.